हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस channel पर। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही शानदार पोएम है, Solitary Reaper. ओके, और इसको कंपोज किया है William Wordsworth महोदय ने। समरी ऑफ द पोएम हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे और इस पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो इस वाले वीडियो में समरी ऑफ द पोएम मतलब इस पोएम की हम लोग केवल और केवल समरी पढ़ेंगे, एक कहानी टाइप का पढ़ेंगे कि इस पोएम में है क्या, पढ़ना क्या है, किस टाइप की पोएम है, ओके, स्टोरी क्या है, सब कुछ जान लेंगे। और फिर अगले वीडियो में मैं आपको लाइन बाय लाइन एक एक वर्ड की मीनिंग बता करके एक्सप्लेन कर दूंगा, जिससे पोएम आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो इस वीडियो को ज़रूर देखना और अपने दोस्तों में शेयर करना, और वीडियो पसंद आए तो लास्ट में लाइक कर देना, नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं Solitary Reaper. और थोड़ा सा हम लोग पहले जान लेते हैं कि ये पोएम क्या है और इसमें क्या कहानी है। देखिए पहले थोड़ा सा आप इसके टाइटल पे जाइए। तो हमारी जो हेडिंग है या हम कहें जो चैप्टर का नाम है, टाइटल है, वो है Solitary Reaper, या कहीं-कहीं लिखा होता है The Solitary Reaper, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सॉलिटेरी का मतलब होता है एकांत में रहने वाला या रहने वाली, अर्थात अकेला या अकेली। सॉलिटेरी का मतलब अकेला या अकेली। और रीपर का मतलब होता है काटने वाला या काटने वाली। अब क्या काटने वाली? फसल काटने वाली। तो रीपर का मतलब फसल काटने वाली और सॉलिटेरी का मतलब अकेली, यानी अकेली फसल काटने वाली। अब हमने वाली क्यों बोला? क्योंकि अभी जब आप पोएम पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पर एक लड़की के बारे में सारी बातें बताई जाएंगी, ना कि कोई लड़का है, तो इसलिए हमने काटने वाली कहा। The Solitary Reaper, फसल काटने वाली एक लड़की है, उसी के बारे में ये पोएम है और इसको कंपोज किया William Wordsworth. तो चलिए देखते हैं पहले थोड़ी सी समरी और जानते हैं इस पोएम के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अबाउट द पोएम, पोएम के बारे में। The Solitary Reaper is a lyric poem by English romantic poet William Wordsworth and one of his best known works. Solitary Reaper जो है ये एक लिरिक पोएम है। लिरिक, देखिए लिरिक का मतलब क्या होता है? गीत या बोल। लिरिक का मतलब गीत या बोल, और लिरिकल पोएम का मतलब होता है गीतात्मक, यानी ऐसी कविता जो गाई जा सके। तो Solitary Reaper is a lyrical poem, यानी एक लिरिक पोएम है, गीतात्मक कविता है। और किसके द्वारा ये इसकी रचना की गई है by English romantic poet William Wordsworth के द्वारा। Okay, and one of his best known works, और वर्क्स का मतलब रचना है, इनकी सर्वाधिक अच्छी रचनाओं में से, प्रसिद्ध रचनाओं में से एक है। The poem was inspired by him and his sister Dorothy Dorothy's stay at the village of Strathyre in Scotland in September 1803। समझ लीजिए 1803 में सितंबर में William Wordsworth और उनकी बहन डोरोथी, नाम क्या था डोरोथी, वे स्कॉटलैंड में एक सिटी का नाम है स्ट्रेथायर या विलेज कह लीजिए, वहाँ पर वो लोग रुके थे। और उसके बाद वो जाते हैं स्कॉटलैंड की पहाड़ियों में घूमने, सैर करने। तो वहाँ पर उनको एक लड़की दिखती है, पहाड़ी लड़की, स्कॉटलैंड के पहाड़ों में रहने वाली एक लड़की जो फसल काट रही है और, और आराम से, मतलब बहुत ही प्रसन्नतापूर्वक धीरे-धीरे गाना भी गा रही है, गीत गा रही है। वो जो लड़की है जो फसल काट रही है वो गीत गा रही है। तो William Wordsworth अपनी बहन डोरोथी से कहते हैं कि धीरे धीरे चलो, नहीं तो उसको पता चल जाएगा कि हम लोग आए हैं और वो गाना बंद कर देगी। तो हालांकि William Wordsworth उसको समझ नहीं पाते। तो चलिए हम लोग देखते हैं पोएम के माध्यम से, थोड़ा सा इसकी समरी के माध्यम से इसको समझते हैं। अभी मैं पोएम नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं बस आपको समरी बता रहा हूँ। The Solitary Reaper is one of Wordsworth most famous post lyrical ballads. Okay, ballads का मतलब गीत होता है। Lyrics, the words of the reaper's song are incomprehensible to the speaker, यानी जो वर्ड्स हैं, शब्द हैं इस, अ, रीपर के, यानी जो काटने वाली है उसके शब्द हैं, आर इनकॉम्प्रिहेंसिबल मतलब समझ के बाहर हैं। इनकॉम्प्रिहेंसिबल मतलब जो समझ में ना आए, यानी समझ के बाहर है। किसके लिए? टू the speaker, speaker के लिए, यानी William Wordsworth के लिए समझ के बाहर है, मतलब विलियम वर्ड्स को, अ, William Wordsworth को उसके जो शब्द हैं समझ में नहीं आ रहे हैं कि वो क्या गा रही है, किस लैंग्वेज में गा रही है। So his attention is free to focus on the tone, ex-, expressive beauty and the blissful mood. लेकिन फिर भी उनका जो, अ, पूरा का पूरा अटेंशन है वो किस पर फोकस है? उसकी आवाज़ पर। टोन का मतलब उसकी जो आवाज़ है, एक्सप्रेसिव ब्यूटी और उसकी जो आ-, आवाज़ की सुंदरता है, एंड the blissful mood और उसका जो आनंदमय मूड है। ब्लिसफुल का मतलब आनंदमय, यानी खुशी, प्रसन्नतापूर्वक जो उसका जो चेहरा है, मूड है, क्योंकि अच्छा मूड होता है तभी गाती, उसको देखने में और सुनने में लगे हुए हैं। हालांकि उनको उसका वर्ड समझ में नहीं आ रहा है। तो ये जो है कहते हैं William Wordsworth, आगे देखिए, द पोएट ऑर्डर्स, जो पोएट है यानी कवि यानी William Wordsworth है, ऑर्डर्स का मतलब आदेश देते हैं और रिक्वेस्ट या फिर प्रार्थना कहते हैं, कह सकते हैं। His listeners, अपने सुनने वालों को। अब देखिए कहीं कहीं लिखा होता है कि वो अपनी बहन डोरोथी को आज्ञा देते हैं, कहीं कहीं लिखा होता है कि जो हम लोग, हम लोग को आज्ञा देते हैं। तो हम लोग को क्यों आज्ञा देंगे, हम लोग तो वहाँ थे नहीं, बहन थी उनकी, तो इसलिए वो अपनी बहन को आज्ञा देते हैं। To behold young maiden reaping and singing to herself, कि उस बिहोल्ड मतलब देखो, ए यंग मेडन, एक, एक प्रकार से हम कह सकते हैं कुंवारी लड़की को देखो, मतलब जो 18-19 साल की लड़की है उसको मेडन कहते हैं, तो उसको देखो रीपिंग काट रही है, एंड सिंगिंग टू हरसेल्फ और गा भी रही, स्वयं ही काट रही फसल को, स्वयं गा रही है। The poet says that anyone passing by should either stop और gently pass as not to disturb her. वो जो कवि है William Wordsworth, वो कहते हैं कि जब भी कोई यहाँ से गुजरो तो या तो आराम से गुजरो धीरे धीरे, या तो रुक जाओ, स्टॉप का मतलब रुक जाओ, और अगर रुकना नहीं तो जेंटली पास मतलब धीरे धीरे गुजरो, as not to disturb her, नहीं तो वो डिस्टर्ब हो जाएगी यानी परेशान हो जाएगी और गाना रोक देगी अपना। क्योंकि भाई मान लीजिए आप कहीं अकेले हैं और कोई गाना गुनगुना रहे हैं, जब कोई आ जाता है तो आप शर्मा जाते हैं और गाना बंद कर देते हैं। इसलिए William Wordsworth कहते हैं अपनी बहन डोरोथी से, कहीं कहीं लिखा होता है लिसनर से, तो वो कहते हैं कि या तो आप रुक जाइए या तो बहुत धीरे धीरे चलिए, छुप छुप के चलिए कि वो लड़की हम लोग को देख ना पाए। ओके, तो अब हम लोग चलते हैं समरी पर। अभी मैंने आपको बताया अबाउट दी पोएम यानी पोएम के बारे में बताया। अब हम लोग चलते हैं समरी पर, यानी कि पूरी की पूरी आपको स्टोरी समझाने में ले, ले चलता हूँ। देखिए, इन दिस पोएम, इस कविता में the poet William Wordsworth tells us about a girl. William Wordsworth हमें एक लड़की के बारे में बताते हैं, ए हाईलैंड लैस, जो कि पहाड़ी लड़की है। हाईलैंड लैस का मतलब पहाड़ी लड़की, लैस का मतलब लड़की, हाईलैंड का मतलब पहाड़ों में रहने वाली। हु इज़, जो है इन ए फील्ड, खेत में, एलोन का मतलब अकेले। William Wordsworth हमें एक लड़की के बारे में बताते हैं जो कि एक पहाड़ी लड़की है और वो खेत में अकेले है। सिंगल इन द फील्ड, वो कहते हैं सिंगल मतलब अकेले है इन द फील्ड. जब मैं कविता पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर ये वर्ड आएगा, single in the field. As she is harvesting her crops, वो अपना क्रॉप्स काट रही, हार्वेस्टिंग का मतलब फसल काटना और क्रॉप्स का मतलब फसल होता है, तो वो फसल अपना काट रही है। She is singing a sad tune, और एक दुख भरा गीत भी गा रही है। Which echoes in the deep valley, जो कि पूरे वैली में गूंज रहा है। वैली का मतलब घाटी, भाई पहाड़ी इलाका में पहाड़ी जहाँ होती वहाँ घाटी भी होती है, तो उस घाटी में पूरी की पूरी उसकी जो गीत है वो गूंज रही, उसकी आवाज़ टकरा करके वापस आ रही है। The speaker ask us, speaker हमसे कहता है, यानी William Wordsworth हम लोग से कहते हैं, या फिर आप कह सकते हैं अपनी बहन डोरोथी से कहते हैं, टू स्टॉप, कि रुक जाओ, रुकने के लिए कहते हैं, रुक जाओ, एंड लिसन, और सुनो, टू हर ट्यून, उसकी आवाज़ को, उसके गाने को सुनो, और या फिर जेंटली पास, जेंटली पास का मतलब धीरे धीरे गुजरो, पास का मतलब गुजरना, जेंटली का मतलब बहुत विनम्रतापूर्वक यानी धीरे धीरे गुजरो, नहीं तो उसको पता चल जाएगा कि कोई आ रहा है और वो गाना बंद कर देगी। ही टेल्स अस, वो हमें बताता है दैट कि no nightingale has sung a welcoming song. He tells us that no nightingale has sung, वो हमें बताता है कि किसी नाइटिंगेल यानी बुलबुल ने हैज़ संग गाया है, किसी नाइटिंगेल ने नहीं गाया, किसी बुलबुल ने नहीं गाया, बुलबुल एक चिड़िया है। Okay, no nightingale has sung, किसी बुलबुल ने नहीं गाया है, ए वेलकमिंग सॉन्ग, एक स्वागत गीत, टू वंडरर्स, वंडरर्स का मतलब घूमने वालों के लिए, इन द डिजर्ट्स, जो कि रेगिस्तान में घूम करके आते हैं, मोर ब्यूटीफुल, इतना सुंदर, देन द गर्ल्स स्टैंड, इस गर्ल के गीत की अपेक्षा। समझने वाली लाइन है। William Wordsworth कहते हैं कि जब मान लीजिए कोई डिज़र्ट है तो वहाँ से, अब ये तो पूरी की पूरी जो मैं स्टोरी बताऊंगा ये बुक में लिखी हुई है आपके कविता में, यहाँ तो समरी में नहीं है, कि जब कोई डिजर्ट से यानी रेगिस्तान से थक करके आता है और किसी पेड़ के नीचे बैठता है, तो मान लीजिए वहाँ पर कोई बुलबुल गा रही है तो उसका गीत भी उतना सुंदर नहीं होगा जितना कि ये लड़की गा रही है, जितना सुंदर इस लड़की का गीत है। ओके, तो वही कह रहे हैं कि ही टेल्स अस, वो हमें बताते हैं that no nightingale has sung a welcoming song. Welcoming का मतलब स्वागत करने वाला गीत, तो अब ऐसा नहीं कि चिड़िया उसकी स्वागत कर रही है, बट उसको कहा गया कि वेलकमिंग सॉन्ग यानी स्वागत करने वाली गीत, टू द वंडर्स का मतलब घूमने वाले, इन द डिजर्ट मतलब रेगिस्तानों में, रेगिस्तानों में घूमने वाले घुमक्कड़ों के लिए इतना सुंदर वेलकमिंग सॉन्ग यानी स्वागत गीत बुलबुल ने भी नहीं गाया होगा जितना कि ये लड़की गा रही है। ओके, He goes on to stay, अब वो मतलब sorry, he goes on to say, वो कहता चला गया, that a cuckoo bird at its best during spring time can not hum a tune better. और उसने आगे ये भी कहा कि कुक्कू जो बर्ड होता है, कुक्कू एक चिड़िया है, वो भी अपने सबसे अच्छे दिनों में, यानी कि जब बसंत का टाइम होता है, स्प्रिंग टाइम, उस समय कैन नॉट हम मतलब नहीं गा सकती, नहीं गुनगुना सकती, ए ट्यून बेटर, इससे अच्छा ट्यून। William Wordsworth कहते हैं ना तो कोई बुलबुल उतना अच्छा गा सकती है, ना तो कोई, अ, कुक्कू बसंत के समय इतना अच्छा गा सकती है। Her singing is the only sound breaking the silence in the Hebrides, यानी हैब्रिज का मतलब जो घाटी है, उस घाटी में उसका जो साउंड है, उसकी गीत का जो आवाज़ है वो पूरा गूंज रहा है और वो वहाँ की शांति को तोड़ रहा है, भंग कर रहा है। घाटी में क्या होता है, शांत होता है, लेकिन जब वो गाती है पूरी की पूरी घाटी कैसी होती है, मान लीजिए वहाँ पर कुछ नहीं तो घाटी एकदम शांत होगी, पहाड़ पर कौन रहता है, कोई नहीं, तो शांत रहता। लेकिन जब वो गा रही है गीत तो उसके गीत जा करके पहाड़ों से, घाटियों से टकरा करके वापस आ रहे हैं, तो यानी हर सिंगिंग उसकी जो गीत है, उसके गीत है, इज़ द ओनली, वो केवल और केवल है साउंड, आवाज़, यानी एक ही आवाज़ है, ब्रेकिंग जो तोड़ रहे हैं, द साइलेंस मतलब सन्नाटे को या शांति को, इन द हैब्रिज उस पहाड़ी या घाटी पर, यानी उस घाटी। वैसे हैब्रिज का मतलब घाटी होता है, लेकिन पहाड़ी भी कहीं कहीं लिखा होता है। तो दो पहाड़ों के बीच जो, अ, क्षेत्र होता है उसी को घाटी कहते हैं। तो उसकी जो आवाज़ है वो पहाड़ों से टकरा करके आ रही है और वहाँ की शांति को भंग कर रही है। ए ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स, एक द्वीपों का समूह है जो हैब्रिज। अब यहाँ देखिए, यहाँ क्या बताया गया, हैब्रिज एक ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स, यानी द्वीपों का एक समूह, उसको हाईलैंड्स कहा गया है यहाँ पर, सॉरी हैब्रिज कहा गया है। Off the coast of Scotland, Scotland के जो कोस्ट है यानी किनारा है, क्योंकि स्कॉटलैंड जो है ये एक समुद्र के किनारे है, तो वहाँ पर कहा गया द्वीपों का जो समूह हैब्रिज कहलाता है। अब अलग-अलग देश में अलग-अलग मीनिंग उसका निकालते होंगे, कुछ भी कह लीजिए, घाटी कह लीजिए, पहाड़ी कह लीजिए, टापू कह लीजिए। तो वहाँ पर जो है इस जब ये गाती है लड़की तो इसकी आवाज़ जाती है और वहाँ की शांति को भंग कर देती है, मतलब चारों तरफ इसकी आवाज़ गूंजती रहती है। The poet has not a clue of what this song is about. Poet को यानी जो कवि है उसको कोई क्लू नहीं, मतलब कोई संकेत नहीं है, कोई उसको कुछ पता नहीं है कि किस बारे में कविता है। Of what this song is about मतलब किस बारे में कविता है, किस बारे में वो लड़की गा रही, कुछ नहीं पता है। और if it has a theme, और उसका थीम क्या है, सारांश क्या है, कुछ भी नहीं पता है। हैविंग नो आंसर, कोई भी आंसर उसको नहीं मिलता। He guesses it's about a war long ago, वो गेज करता है कि शायद ये कोई युद्ध हुआ होगा उसके बारे में ये गा रही है। समथिंग मंडेन, कुछ उसके साथ बुरा हुआ होगा।
दुर्घटना हुई होगी और इवन सम सफरिंग या कोई उसको दुख होगा, उसके बारे में अपनी पीड़ा व्यक्त करके गा रही होगी, तो उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ओके, तो ये बस छोटी सी मैंने आपको समरी समझाई। और अब आगे जो है मैं एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं आपको इस पोएम को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन कर दूंगा, फिर बेहतर ढंग से आपको समझ में आएगा। तो इसको मैंने बस ऐसे ही आपको थोड़ा सा पोएम के बारे में बताया कि क्या हो रहा है। तो इसको एक दो बार आपको देखना है और वीडियो को शेयर कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है चैनल को।